नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप लोग कैसे हैं? आपका सेशन चल रहा है Number System, और इस Number System में हम लोग बहुत से टाइप के क्वेश्चन पढ़ चुके हैं और आज एक जो टॉपिक लेने कर मैं चल रहा हूँ उसका नाम है गुणनखंड या गुणनखंडों की संख्या भाजकों की संख्या कैसे ज्ञात करते हैं। तो आज का हमारा जो Number System में टॉपिक है, देखिए यहाँ पर Number System, Number System में जो आज का हमारा जो टॉपिक है गुणनखंड, गुणनखंड फैक्टराइजेशन, ठीक है। देखिए जो फैक्टराइजेशन है यानी कि गुणनखंड जो होता है, कोई भी संख्या वह स्वयं का एक गुणनखंड होता है, कोई भी संख्या होती है। तो पहला पॉइंट देखिए, गुणनखंड कहते हैं किसे हैं, कोई भी, भी संख्या जो स्वयं तथा अन्य से विभक्त होती है, विभक्त होती है उसे गुणनखंड कहते हैं, गुणनखंड कहते हैं। और जो एक है, ध्यान देखिए, जो एक है, एक सभी संख्याओं का गुणनखंड होता है। कोई भी संख्या स्वयं का, स्वयं का गुणनखंड है या गुणनखंड या भाजक है कह सकते हैं। ये हमारा सबसे पहले ध्यान देंगे कि हमारा पॉइंट जो भी बनेगा तो लेकर क्या करेंगे, जब भी देखिए आप एक तो सभी संख्याओं का गुणनखंड होता है, लेकिन एक को छोड़कर, एक को छोड़कर, एक को छोड़कर गुणनखंडों की संख्या लिखते हैं, गुणनखंडों की संख्या लिखते हैं। क्या करते हैं, संख्या लिखते हैं। आप करेंगे क्या, ध्यान देंगे, यहाँ देखिए कॉल आ गया, इसी में कॉल भी आ जाता है, बड़ा दिक्कत होने लगती है। रुक जाइए एक मिनट, काट दें।
हम्म, कट जाओ कट जाओ, चलिए ठीक है कट गया। अब इससे हो ये हम्म, कट गया। देखिए कोई भी संख्या, देखिएगा जो मैं पॉइंट, किसी भी संख्या का, किसी भी संख्या का कम से कम कितना, कम से कम दो गुणनखंड होते हैं, दो गुणनखंड होते हैं। और किसी भी संख्या का, देखिएगा किसी भी संख्या, ये तो परेशान कर दिया, किसी भी संख्या का गुणज, गुणज मतलब होता है, देखिएगा गुणज का मतलब क्या होता है, जैसे मैंने लिख दिया दो, दो के बाद चार, छह, आठ, नौ, यहाँ पे देखिए दस, फिर डॉट डॉट। गुणज का मतलब उसको कितनी बार आगे बढ़ा सकते हैं, क्या कर सकते हैं, कितनी बार आगे बढ़ा सकते हैं। तो किसी भी संख्या का जो गुणज होता है, गुणज अनंत होता है। अनंत मतलब इसे जितना चाहे उतना हम बढ़ा सकते हैं, अनंत होता है। आप क्या करेंगे, अनंत जब होता है, असंख्या स्वयं का एक गुणज होता है। जैसे आपसे कह दे, जब भी ध्यान देखिएगा, संख्या स्वयं का एक गुणज होता है। देखिए मैं आपको अभी दो अंतर बताऊंगा गुणज और गुणनखंड में। देखिए गुणनखंड कब कहते हैं, गुणज कब कहते हैं, ये पॉइंट आप ध्यान से नोट्स में उतारना चाह रहे हो तो उतार लीजिए, मैं आपको कुछ समय देता हूं, उतार लीजिए इसे। जब उतारे तब तक एक कॉल है, देख लेता हूं किसका है, ठीक है। देखिए आपका, देखिए चलिए आप लोग सभी लोग उतार लिए होंगे। अब मैं इसे इरेज करता हूं और आप करेंगे क्या, ध्यान से समझिएगा। मैं आपको दो चीजें बताना चाहता हूं कि लड़के बहुत कंफ्यूज होते हैं कि गुणज किसे कहते हैं और गुणनखंड किसे कहते हैं। देखिएगा ध्यान से, जैसे मैं यहाँ पर कंडीशन बन जाए, देखिए गुणज और गुणनखंड में, जैसे मैंने पूछ दिया कि बारह के बारह का, देखिए सॉरी यहाँ पर लिखिएगा बारह का गुणनखंड कीजिए, गुणनखंड कीजिए, ठीक है, बारह का गुणनखंड कीजिए मतलब बारह का फैक्टराइजेशन, यानी कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, बारह किससे कटेगा, यानी कि जब बारह का गुणनखंड पूछेगा यानी कि गुणनखंड कीजिए कहेगा, अब गुणनखंड बताइए अंतर देखिए यहाँ पर बारह गुणनखंड करेंगे तो दो से कटेगा, छह बचेगा, फिर दो से कटेगा, फिर तीन बचेगा। ये हो गया इसका गुणनखंड। क्या हो गया गुणनखंड। यहीं पर कह दे बारह का गुणज बताइए, ध्यान देखिएगा, बारह का गुणनखंड कीजिए तीसरा हो जाएगा, बारह का गुणज कीजिए तो बारह मतलब एक पॉइंट लिखवाया लास्ट में यहाँ पर कि संख्या स्वयं का एक गुणज होता है, मतलब बारह ही एक संख्या है, मैंने लिख दिया बारह का गुणज बताइए, क्या करिए बारह का गुणज बताइए। तो हम स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे, बारह से ही, बारह, बारह दुना के चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, बारह पाँच साठ, बारह छंग बहत्तर, डॉट डॉट कहाँ था। मैंने एक पॉइंट और लिखा है, किसी भी संख्या का गुणज अनंत होता है, ये पॉइंट ध्यान देना, अनंत मतलब इसको कहाँ तक लिख सकते हैं, अनंत तक, जब तक हमें रोके ना। लेकिन यहीं पर कह दे बारह के प्रथम बीस गुणज लिखिए, देखिएगा ध्यान से, बारह के प्रथम, तो हमने स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे, बारह से, बारह दुना चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, डॉट डॉट कहाँ कहाँ तक, बीस के गुणज तक, तो बारह दुना के चौबीस यानी कि दो सौ चालीस, यानी कि लास्ट तक यहाँ तक स्टॉप हो जाएगा, यानी कि अनंत तक जाने की जरूरत नहीं है। ये देखिए बहुत ही सीधा सवाल है आपसे कि ऐसे क्वेश्चन को आपको कभी कल पूछ देता है गुणनखंड और गुणज में, तो लड़के कंफ्यूज हो जाते हैं। तो गुणज आप समझ गए। अब हमारा टॉपिक क्या है, गुणनखंड। टॉपिक क्या है, गुणनखंड। ठीक, अगर मैं आपको ये समझ गया बातें, समझ गए कि नहीं बताइए, समझे कि नहीं आप लोग?
मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं, देखिएगा। अब हमारा टॉपिक है गुणनखंड, गुणज तो समझ गए ना, गुणज और गुणनखंड में कितना अंतर है। तो हमारा टॉपिक जो है गुणनखंड, इसमें हम पहला टाइप का क्वेश्चन पढ़ेंगे। अब पहला टाइप का क्वेश्चन क्या है ध्यान से समझेंगे आप। जैसे मैं मैंने लिख दिया कि आप क्वेश्चन मैंने लिख दिया कि पहला टाइप क्वेश्चन है टाइप फर्स्ट। अब मैंने क्वेश्चन लिख दिया यहाँ पर, मैंने आप क्वेश्चन लिख दिया, देखिएगा 120 में कुल गुणनखंडों की कुल गुणनखंडों की संख्या बताइए। मैं ऑप्शन भी लिख दे रहा हूं और आप यहां बताएंगे। पहला ऑप्शन है पंद्रह, सोलह, चौदह, बारह। इस तरह का क्वेश्चन आता है एग्जाम में आपका। 120 में कुल गुणनखंडों की संख्या बताइए, तो आप कैसे लगाएंगे। ठीक है, बहुत ही सरल एकदम, बहुत ही एकदम। देखिए अभी तो मैं आपको जो इतना भी पढ़ते आए हैं एग्जाम में जैसे हल करते हैं एकदम सीधा सा सवाल। पहले आप गुणनखंड क्या बताया मैंने, जिससे गुणनखंड का मतलब ये होता है कि ये बारह आपका किससे किससे कटता है। ठीक है, तो बारह एक सौ बीस है, सॉरी एक सौ बीस, तो बीस एक से कटेगा कि नहीं? कहेंगे कि हाँ कटेगा, क्योंकि एक से तो कोई भी संख्या कट जाती है। एक के बाद ये किससे कटेगा, दो से कटेगा, तीन से कटेगा नहीं, देखिए एक दो तीन नियम बताया मैंने, चार से कटेगा नहीं, चार पचे बीस यानी चार से भी कटेगा, पांच से भी कटेगा, पांच का नियम क्या होता है जिसके लास्ट में पांच या जीरो, छह से कटेगा कि नहीं, छह से भी कटेगा, सात से कटेगा कि नहीं, करना नियम क्या बताया था, नियम आज आपको फॉलो करना है। देखिए सात से बताया था तो सात से जानते हैं नहीं कटेगा, आठ से कटेगा कि नहीं कटेगा, आठ के बाद नौ से कटेगा, नौ से देखिए नहीं कटेगा, नौ के बाद दस से कटेगा, फिर ग्यारह से कटेगा नहीं कटेगा, फिर बारह से कटेगा, बारह के बाद तेरह से कटेगा नहीं, चौदह से भी नहीं कटेगा, पंद्रह से कटेगा, सोलह से कटेगा, सोलह पचासी, सोलह से छियानवे, सोलह सात एक सौ बारह नहीं कटेगा, सत्रह से भी नहीं कटेगा, अठारह से भी नहीं कटेगा, उन्नीस से भी नहीं कटेगा, बीस से कटेगा, इक्कीस से कटेगा नहीं, बाईस से नहीं, तेईस से नहीं, चौबीस से नहीं, ये चौबीस पाँचे एक सौ बीस कटेगा, चौबीस से, पच्चीस से कटेगा नहीं कटेगा, छब्बीस से कटेगा, सत्ताईस से, अट्ठाईस से, उनतीस से, तीस से, तीस से कटेगा, इकतीस से कटेगा, बत्तीस से कटेगा, तैतीस से कटेगा, चौंतीस से कटेगा नहीं कटेगा, चालीस से कटेगा, चालीस के बाद किससे कटेगा, चालीस के बाद बताइए, इकतालीस बयालीस से कटेगा, तिरालीस से कटेगा, नहीं कटेगा, साठ से कटेगा, और फिर साठ के बाद एक सौ बीस से कटेगा। कितनी बार हो गया? एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। अब आपके दिमाग में आ रहा है कि तो सोलह हो गया, आ गया ऑप्शन, लेकिन अगर एग्जाम में आ जाएगा तो क्या हम ऐसे चेक करेंगे? बताइए। इतना तरीका हमारे पास तो समय रहेगा नहीं एग्जाम में कि इतना हम धीरे धीरे लिखते जाएं, तो ये तरीका तो हमको लाना नहीं है। मैं आपको एक बताता हूं ट्रिक। ट्रिक क्या है, सब जानते हैं, एलसीएम एक सौ बीस का एलसीएम कर दीजिए, दो से कटेगा साठ, फिर दो से काटेंगे तीस, फिर दो से काटेंगे पंद्रह, तीन से काटेंगे तीन पाँच पंद्रह, यहाँ पर पाँच से काटेंगे तो हमारा जो ट्रिक हो जाएगा, देखिएगा ध्यान से, या वैकल्पिक विधि जिसे बोलते हैं, अभाज्य गुणनखंडों की संख्या इक्वल टू, तो सबसे पहले जब 120 को देखिए यहाँ पर हमने कर दिया, इसका वैल्यू क्या आ गया, एक दो तीन बार दो आ गया, दो के पावर तीन लिख सकते हैं, यहाँ पर तीन आया तीन, कुछ भी नहीं है एक लिख दो, यहाँ पांच है पांच पर कुछ नहीं एक लिख दो। जब अभाज्य गुणनखंडों की संख्या पूछे तो इसके जो घात रहे उसमें एक जोड़ देंगे, एक जोड़कर क्या करेंगे, बीच में गुणा करते जाएंगे, एक प्लस एक गुणे एक प्लस एक। आप देखिए तीन एक चार, ये दो हो जाएगा, ये भी दो हो जाएगा, चार दुना के आठ, आठ दुना के सोलह, ये आपका तरीका हो जाएगा। इस तरह आप लगा डालेंगे। तो हमारा ऑप्शन कौन सा हो गया, सोलह। बात क्लियर है, ये समझ में आई बात? आप किसी भी संख्या का ऐसे निकाल लेंगे। चलिए एक सवाल आपको मैं देता हूं, यहाँ पर मान लीजिए एक सौ पैंतीस है, चलिए बताइए एक सौ पैंतीस में कुल गुणनखंडों की संख्या बताइए, बताइए तुरंत, अगर समझ में आ गया होगा तो बताइए, तब तक मैं देख लेता हूं आप लोग का। बताइए बताइए जल्द बताइए। <coughs> बताइए।
देखिएगा ध्यान से आगे करेंगे क्या, नियम मैंने बता दिया, या तो उस तरह लगाइए चाहे इस तरह लगाइए। अब यहाँ पर देखेंगे ध्यान से तुम देखेंगे 135 का हम क्या करेंगे, डिवाइडेशन करेंगे, सॉरी यहाँ पर इस तरह करेंगे, कटे किससे, पांच से कि तीन से, तीन से, तीन चौको बारह, तीन पाँच पंद्रह, फिर तीन से कटेगा, काटेंगे तो कितना हो जाएगा पंद्रह तीन पैंतालीस, फिर तीन से काटेंगे तो आएगा पांच, यहाँ बचेगा एक। हमने बताया अभाज्य गुणनखंडों की संख्या, अभाज्य गुणनखंडों की संख्या, तो मैंने अभी क्या बताया, यहाँ पर करेंगे क्या, 135 का जब आप करेंगे तो यहाँ देखिए कब बार तीन आया है, तीन बार, और तीन के पावर तीन, यहाँ पांच आया है तो गुणे पांच या कुछ नहीं तो एक, तो संख्या बराबर क्या हो जाएगी आपकी, किसकी संख्या, गुणनखंडों की संख्या। यहाँ देखिए जब निकालेंगे तो यहाँ पर तीन प्लस वन करेंगे, मैंने बताया घात है तो उसमें एक जोड़ेंगे फिर गुणा करेंगे, इस पर एक घात है तो एक जोड़ेंगे, तो तीन एक चार और गुणे दो, चार दुना के आठ, कितने आ गए आठ। इस तरह भी देख लो आप, 135 किससे कटेगा, एक से तो कटेगा ऑलरेडी, दो से कटेगा नहीं कटेगा, तीन से कटेगा, चार से कटेगा नहीं कटेगा, पांच से कटेगा, छह से कटेगा, बताइए नहीं कटेगा, क्योंकि आपका दो से नहीं कट रहा है तो छह का रूल ये कहता है कि जो दो और तीन से दोनों से कटे, फिर सात से पांच दुना के दस हो जाएगा, तीन बचेगा तो नहीं कटेगा, फिर आठ से भी नहीं कटेगा, नौ से देख लेते हैं तो कटेगा, नौ से, नौ से कटेगा, पंद्रह नवा एक सौ पैंतीस, नौ से कट गया कि नहीं, नौ के बाद आप किससे कटेगा, दस से कटेगा नहीं कटेगा, ग्यारह से, ग्यारह से कटेगा, ग्यारह का नियम क्या कहता है, इसको जोड़ो तो पांच दो छह तीन नहीं कटेगा, फिर बारह से भी नहीं कटेगा, तेरह से भी नहीं कटेगा, चौदह से भी नहीं कटेगा, पंद्रह से कटेगा, पंद्रह नवा एक सौ पैंतीस, पंद्रह व सोलह से देखिए कटेगा नहीं कटेगा, सत्रह से भी नहीं कटेगा, अठारह से भी नहीं कटेगा, उन्नीस से भी नहीं कटेगा, बीस से भी नहीं कटेगा, इक्कीस से कट रहा है क्या, बाईस से, तेईस से, चौबीस से, बताइए अब किससे कटेगा, सत्ताईस से कटेगा, किससे कटेगा, सत्ताईस से कटेगा। कैसे कटेगा, सत्ताईस बार सत्ताईस पांचे एक सौ पैंतीस होता है, देखिए सात पांचे पैंतीस और सात यहाँ पे पांच सात पैंतीस पांच पंद्रह दस तीन तेरह कट गया। अब किससे कटेगा बताइए, पैंतालीस से कटेगा, कटा कि नहीं? अब किससे कटेगा? डायरेक्ट 135 से कटेगा। आप काउंटिंग कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, हो गया कि नहीं? अब मैं इसमें कुछ संशोधन करके एक सवाल बताता हूं और उसे आप ध्यान से देखेंगे। मैंने यहाँ पर लिख दिया, इसी तरह सवाल है और उसे आप ध्यान से देखेंगे। मैंने लिख दिया 180 में कुल गुणनखंडों की संख्या बताइए। 180 में कुल गुणनखंडों की संख्या बताइए। इसमें मैं कुछ और बताना चाहता हूं आपको, इसलिए मैंने जैसे पूछ दिया विषम गुणनखंडों की संख्या कितनी है, सम गुणनखंडों की संख्या कितनी है, तो कैसे लगाएंगे इस सवाल में हम देखेंगे। ठीक है, कितना आया बताइए तुरंत आप लोग, कितना आया आप लोग का बताइए। वेट कर रहा हूं मैं, करना क्या है इसका, करेंगे अब सीधा सा। दो से काटेंगे नब्बे आएगा, दो से काटेंगे पैंतालीस आएगा, तीन से काटेंगे पंद्रह आएगा, तीन से काटेंगे पांच आएगा, फिर पांच से काटेंगे एक आएगा। एक सौ अस्सी को हम क्या लिख सकते हैं, दो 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 बार आया है तो दो पावर दो, तीन दो बार आया है तो तीन के पावर दो, पांच एक बार आया है तो पांच के पावर एक, इस तरह हो जाएगा। अभाज्य गुणनखंडों की संख्या, ध्यान से देखना, अभाज्य गुणनखंडों की संख्या, या आप मैंने बताया जितना घात रहता है उसमें एक जोड़ते हैं, दो प्लस एक गुणा करेंगे, फिर दो प्लस एक, फिर गुणा करेंगे एक प्लस एक, दो एक तीन, तीन दो, तीन तीन एक नौ, नौ दुना के कुल गुणनखंड कितने। अगर इसी सवाल में पूछ दे विषम गुणनखंडों की संख्या कितनी है, ध्यान देना, विषम गुणनखंडों मतलब विषम का मतलब कौन कौन सी संख्या होगी जो विषम होगी, विषम गुणनखंडों की संख्या। तो देखेंगे ध्यान से, जिस पर घात विषम रहे, तो देखिए इसमें दो सम है, ये भी दो सम है, एक एक तो विषम है ना, तो बस एक में एक जोड़ेंगे अब बराबर कितना, दो, तो दो विषम हो गए। और सम गुणनखंडों की संख्या जब पूछेगा, सम गुणनखंडों की संख्या, सम गुणनखंडों की संख्या, तो टोटल कितने हैं, अठारह, अठारह में से विषम आ गए दो, तो बचा कितना, सोलह। बात समझ में आई आप लोग को? समझ में आ रही है एक नई बातें मेरी पूरी? अगर मेरी बातें पूरी समझ में आ गई हो तो मैं टाइप चेंज करता हूं। टाइप सेकेंड, टाइप सेकेंड, थोड़ा सा मेरा एक कॉल कभी से आ रहा है बार बार, मैं आपका थोड़ा एक मिनट ब्रेक लेता हूं।
देखिए एक कॉल आ रहा था, मैं उससे बात कर लिया, बहुत इंपॉर्टेंट था। अब ये सवाल आपको समझ में आ गई होगी, तो हम टाइप सेकेंड की तरफ चलते हैं। थोड़ा हम अपना ये टाइप फर्स्ट में था और टाइप सेकेंड में आप लोग हम चलते हैं। देखिए पुनः आप कॉल आ रहा है, लेकिन इससे मैं बतियाऊंगा नहीं अब, ठीक है, आपको क्लास खत्म करने के बाद ही बात करूंगा, ठीक। तो यहाँ देखिए टाइप सेकेंड, टाइप सेकेंड में आपको होगा क्या, आप देखिएगा यहाँ पर, अरे यार मत परेशान करो, जब बोल दिया कि मैं बिजी हूं तो। देखिए टाइप सेकेंड में जो आएगा कुल गुणनखंडों का भी योग निकालना होगा। टाइप सेकेंड में जो टाइप हमारा अभी तो गुणनखंड ज्ञात करना था, अब क्या कर देगा टाइप सेकेंड में कुल गुणनखंडों का योग ज्ञात करना, कुल गुणनखंडों का योग ज्ञात करना, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। सेकेंड टाइप में आपका आ जाएगा क्या, कुल गुणनखंडों में, यानी कि <clears throat> जैसे मैं दे दिया इस तरह क्वेश्चन आ गया आपका, आठ के सभी गुणनखंडों का योग कितना होगा, आपका परीक्षा में आ गया। आप देखिएगा ध्यान से, अभी तक तो हम केवल गुणनखंड निकालते थे, अब क्वेश्चन क्या हो गया यहाँ पर कि आठ के सभी गुणनखंडों का योग कितना होगा। मैं यहाँ पर ऑप्शन लिख देता हूं आपका, ग्यारह, सोलह, तेईस, पंद्रह, इस तरह मैंने लिख दिया। अब पूछे आठ के सभी गुणनखंडों का योग कितना होगा, ठीक, आपको ये बताना है। तो करना क्या, पहले तो आप देखेंगे, पहले इसका क्या करिए, गुणनखंड कर दीजिए। गुणनखंड निकालने की विधि मैंने आपको बता दिया। देखिए आठ है, आठ को पहले इस तरह नियम जो आपका नियमबद्ध जानते हैं, एक से कटेगा, दो से कटेगा, चार से कटेगा, स्वयं आठ से कटेगा। अब इनका योग पूछ रहा है तो योग का मतलब इन सबको जोड़ दीजिए, यही तो योग होता है इनके गुणनखंडों का योग। तो एक दो तीन, तीन चार सात, सात आठ पंद्रह। अब उस नियम जो बताया तो आठ का मतलब क्या आता है, दो का क्यूब। अभाज्य गुणनखंडों का मैं जो नियम बताया हूं, अभाज्य गुणनखंडों का, गुणनखंडों की संख्या जब पूछे तो संख्या कितनी हो जाएगी हमारी, दो के पावर तीन का मतलब संख्या क्या आ जाएगा, तीन प्लस एक बराबर चार। लेकिन जब हमें ये गुणनखंडों की संख्या पूछेगी तब ये निकालेंगे, लेकिन हमसे पूछा क्या है।
क्या पूछा है बताइए, क्या पूछा है भाई हमसे? योग पूछा है कि योग कैसे निकालें। जो योग का नियम होगा, ध्यान देना यहाँ पर ही नियम वही करो, एकदम सेम कंडीशन सेम फॉलो उसी तरह करो। जैसे मैं मैंने आठ का क्यूब निकाल दिया, आठ बराबर दो का क्यूब। जब योग पूछे तो योग का एक सूत्र होता है, योग बराबर कि दो के पावर स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे, जीरो घात से, प्लस जितना घात रहेगा उतना, फिर दो के पावर एक, फिर दो के पावर दो, फिर दो के पावर तीन। दो के पावर जीरो का मान एक, दो के पावर एक का मान दो, दो के पावर दो का मान चार, दो के पावर तीन का मान आठ। अब इसे जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, पंद्रह। संख्या निकालेंगे तो इस तरह, और जब इसी तरह संख्या पर जो एक घात रहेगा उसको इस तरह कर देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, योग निकल जाएगा। ठीक है, एक क्वेश्चन आपके लिए, आप साठ के मान लीजिए आप मैंने साठ लिख दिया, साठ के सभी, इसमें आंसर कौन हो जाएगा, ये वाला गया, साठ के सभी गुणनखंडों का योग कितना होगा। और ऑप्शन मैं लिख दे रहा हूं, यहाँ पर ऑप्शन मैं लिख रहा हूं, मैं यहाँ पर ऑप्शन लिख दे रहा हूं, ऑप्शन आपका हाँ एक सौ सत्तर, एक सौ पैतालीस, एक सौ तीस, एक सौ अड़सठ, ऑप्शन एक है, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। बताइए तुरंत, साठ के सभी गुणनखंडों का योग कितना होगा। तो इतना आपका क्वेश्चन आ गया, आप इसे तुरंत बताइए, तुरंत बताइए एकदम। लगाइए आप लोग लगाइए।
बताइए कितना हुआ आपका आ गया होगा। हमने बताया साठ को पहले इसी इस तरह करो चाहे नियमबद्ध तरीके से, तो इस तरह नियम से करेंगे तो दो से कटेगा, तो यहाँ तीस आ गया, फिर दो से काटेंगे कितना आ जाएगा पंद्रह, फिर यहाँ पर तीन से काटेंगे कितना आ जाएगा पाँच, फिर पाँच से काट देंगे तो एक आ गया। यहाँ आप करेंगे जब ध्यान दीजिएगा, मैंने बताया जब योग यहाँ पर हो जाएगा साठ के पावर क्या हो जाएगा, दो के पावर दो गुणे तीन के पावर एक गुणे पाँच। योग नियम बताया मैंने, योग का जब नियम होगा तो पहले इसको लेकर चलेंगे इसी तरह, तो यहाँ पर दो पावर दो है तो दो से स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे जीरो से, अब प्लस दो के पावर एक प्लस दो के पावर दो है तो यहाँ से एक हो गया इसका, फिर प्लस, ठीक। अब तीन का स्टार्टिंग करेंगे तो तीन का कितना हो जाएगा यहाँ पर तीन के पावर जीरो और प्लस तीन के पावर एक, फिर प्लस यहाँ पर पांच के पावर जीरो और प्लस पांच के पावर एक। बताइए इसका मान आप जब निकालेंगे तो कितना आएगा, आप लोग बताइए। यहाँ पर ऑप्शन में देख रहा हूँ, ऑप्शन लिख ही दिया हूँ आपका, यहाँ पर करिए, अरे सॉरी यहाँ पर गुणा रहेगा, बीच में गुणा रहेगा, यहाँ पर इस तरह गुणा। जब इस तरह करेंगे तो आप इसके अंकों का योग निकाल लेंगे। दो के पावर जीरो का मान एक, दो के पावर एक का मान दो, दो के पावर दो का मान चार, गुणे इसका तीन के पावर जीरो का मान एक। किसी भी संख्या के पावर अगर जीरो हो जाए तो उसका मान हमेशा जानिएगा कितना होगा, एक होगा। तीन के पावर एक का मान तीन, यहाँ पांच का एक और प्लस पांच, देखिए यहाँ पर चार दो छह एक सात, तीन एक चार, पांच एक छह। अब गुणा कर दीजिए, देखिए चार से चौबीस, चौबीस में जब सात का गुणा कर देंगे, चौबीस सात सात चौक अट्ठाईस और सात दुना के चौदह और चौदह दो सोलह, यानी कितना ऑप्शन हो जाएगा हमारा एक सौ अड़सठ। कितना आ जाएगा एक सौ अड़सठ। मान लीजिए एक सौ अड़सठ तो योग आ गया। इसी में एक सवाल और पूछ दे, विषम गुणनखंडों की संख्या कितनी होगी, विषम गुणनखंडों की संख्या तो बताइए कितना होगा गुणनखंड। विषम गुणनखंडों की संख्या मैं पूछा हूं, योग नहीं पूछा हूं, विषम गुणनखंडों की संख्या फिर योग पूछूंगा इसी पर। तो विषम संख्या, विषम गुणनखंडों की संख्या क्या हो जाएगी, जिस पर ये क्या हो, देखिए यहाँ पर एक पर का हो, जिस पर विषम संख्या हो तो तीन पर एक है तो एक प्लस एक कर देंगे। आप फिर क्या करते थे, जोड़ते थे ना, बोल गए क्या करते हैं यहाँ पर प्लस, फिर पांच के पावर एक है तो फिर क्या कर देंगे एक प्लस एक, यानी कि यहाँ पर दो और प्लस दो बराबर कितना आ जाएंगे चार, यानी कि विषम गुणनखंड कितने हो गए चार।
और योग पूछ रहे तब फिर क्या करेंगे, वही नियम इसका निकालेंगे, यानी कि यहाँ पर चार छक्का चौबीस, यानी चौबीस से क्या हो जाएंगे, विषम गुणनखंडों का योग हो जाएगा, यानी सात उसका हो जाएगा। ठीक, लगा डालिए, तुरंत उतारिए, इसे आगे बढ़ाता हूं फिर मैं सवाल को।
गुणनखंड इसका कितना आएगा?
हम्म
गुणनखंडों की संख्या कितना आएगा?
किसका
इसी का।
गुणनखंड बताया तो चार आएगा। योग देखिए यहाँ पे योग जब निकालेंगे तो बस इसका मान निकालेंगे, विषम जब पूछेगा तो इसका मान, जब आपको विषम अंकों के योग पूछे तो केवल इसका मान निकालेंगे। ठीक, और जब आपको पूछे किसका, सम का, तो सम जानते हैं कि ये चौबीस हो गया, तो चौबीस का इसमें से क्या कर देंगे, घटा देंगे, तो कितना आ जाएगा आपका, बता दें क्या इसको। चलिए इसे आप उतारिए, तुरंत बता देता हूं आगे का सवाल इसी पर। लग रहा है कंफ्यूज हो रहे हैं आप लोग, कंफ्यूज ना ये देखिएगा यहाँ ध्यान से मैं बता दे रहा हूं क्योंकि आप लोग को लग रहा है समझ में नहीं आ रहा है। करना क्या है, जब यहीं पर पूरे गुणनखंडों का योग पूछे तो इतना, इसी में क्वेश्चन में जोड़ दे रहा हूं कि यहाँ पर कह दे सम का, देखिए यहाँ पर सम का और विषम का, तो जब विषम कहे, देखिएगा विषम अंकों यानी बस विषम गुणनखंडों के, विषम गुणनखंडों के योग जब कहे तो ध्यान दीजिएगा, बस करना क्या है, जो विषम वाले पोर्शन है उसको लिखिएगा। जैसे तीन और पांच ना, तो इसकी वैल्यू लिखेंगे, यानी तीन के पावर जीरो और प्लस तीन के पावर एक, और यहाँ पर गुणे पांच के पावर जीरो प्लस पांच के पावर एक, यहाँ क्या हो जाएगा एक प्लस तीन, यहाँ पर क्या हो जाएगा एक प्लस पांच, यानी कि यहाँ पर कितना चार और यहाँ पर पांच, चार, गलती हो गया क्या, हाँ यहाँ पर देखिए सॉरी, यहाँ पांच एक छह, छह चौको चौबीस, यानी कि विषम गुणनखंडों के योग अंकों का योग कितना हो जाएगा चौबीस। और सम का पूछे तो जानते हैं जब सम का पूछ देगा सम गुणनखंडों, सम गुणनखंडों का योग, तो ध्यान दीजिएगा सबका कितना आया एक सौ अड़सठ, और इसमें से कितने का विषम का घटा देंगे चौबीस, तो कितना आ जाएगा एक सौ चौवालीस। बस वैसे ही करना है, ठीक है। और मैं आपका एक क्लास आज यहीं पर रुकूंगा, ठीक है। जय हिंद दोस्तों।